आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं pregnancy में आपको कुछ ऐसे संकेत मिल रहे हैं तो आप इससे जान सकते हैं आपके गर्भ में लड़का है या फिर लड़की, आप बेटी की माँ बनने वाली हैं या बेटे की। गर्भावस्था के पहले दिन से ही यह जानने की चाह बहुत ज़्यादा होती है। इस वीडियो में आज हम लोग बात करने वाले हैं कि आप कैसे पहचान पाएंगी कि आपके गर्भ में लड़का है या फिर लड़की। अगर हमारी वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप सबका एक सब्सक्राइब हमारा तहे दिल से शुक्रिया। घर में जल्द ही किलकारियाँ गूंजने वाली है। एक परिवार दो से तीन होने वाला है, मगर सवाल यह है कि वह किलकारियाँ बेटे की होगी या बेटी की। यह सवाल घर के हर सदस्य के मन में होता है, लेकिन नौ माह की pregnancy में आखिरकार डिलीवरी के बाद ही यह पता लगाया जा सकता है कि आपके घर में लड़के का जन्म होने वाला है या फिर लड़की की। कुछ ऐसे तरीके मौजूद हैं जिनकी मदद से आप यह जान सकती हैं कि गर्भ में लड़का है या लड़की। ये तरीके काफ़ी मज़ेदार हैं, तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। पहला है बच्चे के हृदय की गति। अगर आपके बच्चे के हृदय की गति एक मिनट में 140 बीट से कम है तो आप लड़के को जन्म देने वाली हैं। आपका पेट बाहर की ओर बढ़ा है तो आप लड़के को जन्म देने वाली हैं। गर्भ में बच्चा नीचे की ओर लटका हुआ नजर आता है। गर्भावस्था में आपका चेहरा खिल उठता है। पहली तिमाही में आपको उल्टी, मतली या मॉर्निंग सिकनेस नहीं हुई है तो आप लड़का को जन्म देने वाली हैं। आपका दायां स्तन बाएं स्तन से ज़्यादा बड़ा है तो भी आप समझ लें कि आप लड़का को जन्म देने वाली हैं। आप एक मिनट से ज़्यादा खुद को शीशे में देखती हैं और पाती हैं कि आपकी आंखों की पुतलियां फैल गई हैं तो भी आप लड़का को जन्म देने वाली हैं। गर्भावस्था में आपको नमकीन खाने की ज़्यादा चाह हो रही है तो भी आप समझ जाएं कि आप लड़के को जन्म देने वाली हैं। अब बात कर लेते हैं आखिर लड़की होने के क्या संकेत हैं। गर्भावस्था के दौरान आपके पैर काफ़ी ठंडे रहने लगे हैं, जबकि पहले ऐसा नहीं होता था, तो आप एक लड़की को जन्म देने वाली हैं। शादी में दी गई अंगूठी को एक धागे से लटकाएं और अपने पेट के ऊपर उसे स्विंग करें। आप पाएंगे कि सिर्फ एक साइड की ओर ही घूम रहा है तो भी वह लड़की होने वाली है। आपकी त्वचा रूखी हो गई है, गर्भावस्था में आपको मूड स्विंग कम हुई है तो भी आपको लड़की होने वाली है। जब भी कोई आपको हाथ दिखाने के लिए कहता है तो आप हथेली को नीचे की ओर करके हाथ दिखाती हैं तो भी समझ जाएं कि आप एक लड़की को जन्म देने वाली हैं। गर्भावस्था में आपके बाल चमकदार हो गए हैं, आपके शरीर के बालों की ग्रोथ pregnancy में ज़्यादा बढ़ गई है तो भी आप लड़की को जन्म देने वाली हैं। इन दिनों आपको ज़्यादा सिर दर्द होने लगा है, जब भी सोती हैं तो आपका तकिया उत्तर की ओर जाता है तो भी आप एक लड़की को जन्म देने वाली हैं। आपका पेशाब का रंग गाढ़ा पीला हो गया है और अगर आपके पिछले बच्चे का पहला शब्द दादा था तो भी आप एक लड़की को जन्म देने वाली हैं। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो एक कमेंट ज़रूर करें, लेकिन इन बातों का कोई वैज्ञानिक प्रमाण नहीं है।